देश के तमाम राज्यों सहित राजस्थान में भी कोरोना संक्रमण के मामलों में लगातार गिरावट देखने को मिल रही है। ऐसे में राज्य में आज से स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी और कोचिंग इंस्टीट्यूट को सौ फीसदी क्षमता के साथ खोल दिया जाएगा। हालाँकि आपको बता दें, अभी तक रेगुलर क्लासेस 50 फीसदी क्षमता के साथ ही संचालित की जा रही थी। इस संबंध में गृह विभाग द्वारा दिशा निर्देश भी जारी किए गए थे, जिसके अनुसार राज्य में शैक्षणिक गतिविधियां 100 फीसदी क्षमता के साथ सोमवार यानी कि आज 15 नवंबर से संचालित की जा सकेंगी। इसके साथ ही कहा गया है कि राज्य के सभी सरकारी, निजी विश्वविद्यालय, महाविद्यालय और विद्यालयों में कक्षा एक से बारहवीं तक की नियमित शिक्षण गतिविधियों का संचालन सौ फीसदी क्षमता के साथ अब किया जा सकेगा। वहीं सभी कोचिंग संस्थान अपने एजुकेशनल और नॉन एजुकेशनल स्टाफ के कोविड 19 वैक्सीन की दोनों डोज की अनिवार्यता की शर्त के साथ 15 नवंबर यानी कि सोमवार आज से शत प्रतिशत क्षमता के साथ संचालित हो सकेंगे। आपको बता दें कि राजस्थान में गहलोत सरकार ने 20 सितंबर को कक्षा 6 से 8वीं तक के छात्रों के लिए सरकारी और निजी स्कूल फिजिकल मोड में खोल दिए थे। वहीं उससे पहले 9वीं से 12वीं कक्षा तक के स्कूल 50% क्षमता के साथ खोले गए थे। हालाँकि राजस्थान के अलावा कई राज्यों में अब सौ फीसदी क्षमता के साथ स्कूल संचालित किए जा रहे हैं। हालाँकि इस दौरान कोविड 19 प्रोटोकॉल का पालन करना भी बेहद ही अनिवार्य है। तो ऐसे में राजस्थान में आज से सौ फीसदी क्षमता के साथ स्कूल, कॉलेज, सभी चीज जो है कोचिंग सेंटर सहित सभी शैक्षणिक संस्थान खुल चुके हैं।